दौर था कि बच्चे गेम बाहर खेला करते थे, उसके बाद आया दौर गेम का तो बच्चे इंडोर गेम्स ज़्यादा खेलने लगे, जैसे कि पबजी, फ्री फायर। अब आया है दौर ओटीटी का तो लोग घर पे ही बैठ के मूवी देखना पसंद करते हैं। आजकल व्यूअर्स को थिएटर तक खींचना फ़िल्म मेकर्स लोग के लिए बहुत बड़ा टास्क हो गया है। जब तक कोई ब्लॉकबस्टर मूवी थिएटर में नहीं आती, तब तक लोग नहीं जाते थिएटर में। जैसे कि हिट मूवी को ही देख लो, सुबह के दो शो कैंसिल हुए, उसके बाद छः लोग होने के बाद थिएटर में मूवी लगी। रिव्यू शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि हिट मूवी का ओरिजिनल कॉपी अमेज़न पे अवेलेबल है कि जो 2020 में आई थी, उसी का ही एक कॉपी 2022 में निकली है। चलिए शुरू करते हैं रिव्यू। बात करें स्टोरी लाइन की तो स्टार्टिंग में दिखाया गया है कि राजकुमार राव की पास्ट को थोड़ा सा दिखाया गया है, फुल रिवील नहीं किया गया है कि क्या किया है क्या नहीं। देन आफ्टर वो प्रेजेंट में आ जाते हैं कि वो एक ऑफिसर रहते हैं, वो कुछ स्मार्टली तरीके से कुछ केस सॉल्व करते हैं। और देन आफ्टर उनकी गर्लफ्रेंड सानिया मल्होत्रा, जो कि बहुत अच्छा रोल निभाई है राव के साथ। सानिया मल्होत्रा फॉरेंसिक डिपार्टमेंट में रहती है। दोनों का कैसे टाका भिड़ता है स्टोरी में कुछ भी नहीं। राजकुमार राव का ट्रॉमा का ट्रीटमेंट चलता है कि उनके साथ जो पास्ट में घटना हुई थी उसकी वजह से उनको आग से बहुत डर लगता है और उनको बहुत सारे बैड ड्रीम्स आते हैं। स्टोरी में आपको एक फ्रेंड भी देखने को मिलेगा जो कि रोहन सिंह ने उनका रोल निभाया है, जिनका कैरेक्टर नाम है वीरू करके, जो कि हर मुश्किल में राजकुमार राव का साथ देते हुए देखने को मिलेंगे आपको। मेन स्टोरी शुरू होती है यहाँ से कि जहाँ पे प्रीति नाम की लड़की घर से झूठ बोल के निकलती है, अपनी कार लेके हाईवे पे जाती है और उसका कार ख़राब हो जाता है। देन आफ्टर एक पुलिस वाला आता है उसकी हेल्प करने के लिए, बट वो मना कर देती है और उसके बाद वो लड़की वहाँ से गायब हो जाती है। ना आगे वाले टोल नाका पे उसकी गाड़ी दिखती है, ना पीछे वाले टोल नाका पे उसकी गाड़ी दिखती है। उसके बाद वही पुलिस वाला उस सॉल्व करने की कोशिश करता है, बट लड़की के माँ बाप जो कि इकलौते नहीं रहते हैं, वो उस पुलिस वाले को अपने काम पे से निकाल देती है। इसी के बीच में राजकुमार राव का जो प्रॉब्लम होता है दिमागी, वो बढ़ जाता है। तो सानिया मल्होत्रा बोलती है कि छुट्टी ले लेते हैं, चलते कहीं दूर। तो, तो राजकुमार राव छुट्टी लेके चले जाते हैं अपने होम टाउन पे और उसके बाद के बाद पता चलता है कि सानिया मल्होत्रा का हो गया किडनैपिंग। देन आप मेन स्टोरी यहाँ से शुरू होती है कि राजकुमार राव कैसे प्रीति और सानिया मल्होत्रा को बचाते हैं, क्या क्या तकलीफ झेलने को मिलती है। बात करें मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की तो मेरे को ये मूवी ओके ओके लगी है, इतनी खास स्टोरी नहीं है और एंड से मैं कुछ ज़्यादा ही डिसअपॉइंटमेंट हूँ। बाकी मेरे को ये मूवी बहुत सिंपल लगी और मेरे को राजकुमार राव का वो जो बोबड़ा बोबड़ा सा मुंह बनाया ना गुस्से वाला, मेरे को वो भी नहीं जमा। अगर इसी के अंदर अगर बॉबी देओल रहते तो मेरे को लगता है कि ये मूवी बहुत अच्छी बनती। जैसे कि बॉबी देओल ने सेम कैरेक्टर का रोल किया है लव हॉस्टल में, जो कि जी फाइव पे अवेलेबल है। तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि राजकुमार राव के लिए ये मूवी नहीं बनी थी, फिर भी इनको चिपकाया गया इस मूवी में। बाकी अगर आपको रिव्यू अच्छा लगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।